नमस्कार स्वागत है आप सभी का वाईटी एजुकेशन में आप सभी को बता दे कि भारत की 15 वी राष्टपती बनी है द्रौपती मुर्भू अब इन से जुड़े सवाल आपके एक्जाम में हो सकता है कि कम हो लेकिन राष्टपती के पद को लेकर जितने सवाल बन सकते हैं हमने इस वीडियो में डालने का कोसिस किया है तो लगबग 50 प्रश्ण है इस वीडियो में और वीडियो को आँ तक देखेगा सारी जानकारी आपको अप्रोडेट मिलेगी लेकिन इस पंद्रहवे राष्टपती के बारे में आपको थोड़ा सा जानना भी जरूरी है भारत की पंद्रहवी राष्टपती द्रौपदी मुर्मो है और ये उडिशा में जन्मी है और उडिशा में जन्मी है अपना राजनीतिक करियर भी इनोंने उडिशा से सुरू किया है और अगर हम इनके सम्वेधानिक पद की बात करें तो इससे पहले यहाँ पे आपको बता दे कि द्रोपदी मुर्भू जारकंड के राज्यपाल यहाँ पहली आदिवासी राज्यपाल भी रह चुकी है और अब भारत की यह पहली आदिवासी महिला राष्टपती भी बन चुकी है तो आपको बता दे यहाँ पे कि इनसे पहले एक और हमारी महिला राष्टपती थी वो प्रतिवासिंग पाटिल थी उनके बारे में भी हम चाच्चा करेंगी वह कौन से नंबर के थी लेकिन इतसे पहले आपको थोड़ी सी जानकर रहे जी कि आखिर 15 राष्ट्पती के पद पे दौपती मुर्मो कैसे हैं क्योंकि कारेकाल की अगर बात कर लें तो डॉक्तर रजिंदर प्रसाद जो है सबसे पहले हमारे देश के राष्ट्पती बनते हैं और वह 1952 से लेकर 1962 तक यानि की कंप्लीट 10 साल का अपना कारेकाल यहां पर पूरा करते हैं तब जाकर यह अगर हम देखे तो यह हमारी 15 करते हैं इन से जुड़ी हुए तच्छों बेबात करते हैं बीच बीच में मैं आपसे कुछ कोशन भी पूछूंगा जो कि आपको कमेंट सेक्षन में कमेंट जरूर करना होगा अपने आंसर को नीचे जरूर कमेंट करके आईएगा तो अगर हम बात कर लेते दोस्तों यहा पर समझने होंगे तो अगर आपके सामने में पहला कोशन रखो तो द्रौपदी मुर्मु का जनम किस राज्जी में हुआ है तो ओडिशा में हुआ है आंसर यहां पर आप बी कर सकते हैं आपको बदा दे कि मयूर भंजिले में 20 जुन 1958 को एक आदिवासी परिवार में जन्मी है और यह जो हैं दोस्तों आपको बदा दे कि हमारे देश की 15 वी राष्टपती बनी है उडिशा से अगर सवाल पूछेगा एक्जाम में तो ध्यान रखेगा भुवनेश्वर जो है भुवनेश्वर जो है यहां पर इसका कैपिटल सिटी है और भुवनेश्वर से काफी दूर इनका जो छेत्र है इनका जो गाउं है यहां वो इनका गाउं पड़ता है लेकिन फिर भी एक आधिवासी छेत्र से उठकर देश की राष्टपती बन चुकी है आपको बदा दे कि इनका पिता का नाम बिरंची नरायन टुडू था जो कि अपनी परंपराओं के राष्टपती कौन बनी है तो बिलकुल यहां पर आप आंसर एक कर सकते हैं द्रौपदी मुर्मू अब आपके इनके जो राज़्डितिक करियर की चर्चा कर ले दोस्तों तो इनके पद होने मतलब जो राष्टपती पद के लिए होने वाले मददान में एंडिये की तरफ से यहां इंडिये की ओर से द्रौपदी मुर्मू को समर्थन दिया गया द्रौपदी मुर्मू उडिशा की आदिवासी महिला नेता है और जारकन की गवर्नर भी रह चुकी है यह सवाल हो सकता है कि आप से एक्जाम में पूछा जाएगा लेकिन ध्यान रखेंगे आप लो सवाल पर चलते हैं द्रौपदी मुर्मू भारत कि कौन सी राष्टपति बनी है तो पंद्रहवी राष्टपती बनी हैetaan किया अगले सवाल पर चलते हैं भारत के राष्टपती चुनाओ 2022 की घोष्णा कब की गई थी तो यह एक इंपॉर्टेंट और महत्रपूर्ण सवाल है दोस्तों आपको बता दे कि यह जो घोष्णा होई थी यह आप नूट कर सकते हैं और चुकि राश्च्पति के चुनाओ से संबंदी जो या निर्वाचन से संबंदी जो विध को लेकर ठीक होता है यहां पे विधायक जो है अपने मत का मुल्य प्रदर्स्रिद करता है ठीक जिसमें कि 11 ratt को होती है बटे में जूकि इस तरह से रॉअचन कर सकते हैं आर्टिकल पचपन के अगले सवाल जब्रभ हुआए 22 के लिए मतदान कब हुआ तो यह आंसर कर लिए मतदान हुआ है 18 जुलाई को इसी महीने में हुआ है सवाल एक बनेगा जुरूर यहां पर कि राष्टपती को सपत कौन दिलाता है तो भाई देखिए जब निर्वाचन होगा उनका चुनाव हो जाएगा तो उनको सपत दिलाने के लिए हमारे देश के चीफ जस्टिस जिहां आंसर एक कर लिएगा के निव्ट करते हैं उनको यह आप नोट कर सकते हैं यह हमारे 48 वे हैं और 49 वे कौन हैं हमारे 49 जो हैं कौन बनेंगे आप हमें कमेंट सेक्षिन में कमेंट करके जरू बताएगा ठीक है एक कोशन पूश्राओं मैं आप लोगों से आपको जरू बताना चीए द्रौपती मुर्मू किस राज्य की राची राजधानी है इसका और अभी फिलाल यहां पर जो राजिपाल है वो रमेश बैस है याद रखेंगे ठीक है और यहां के जो कैपिटल सिटी है राची है यह भी आप ध्यान रखेगा आपको बताते कि आंसर डी कर लेंगे यहां पर जहारकंड इस दा करेक्ट आंसर हैं दोस्तों सवाल है आपके कि द्रवबदी मुर्मो ने किस नगर पंचायत के पारसद चुनाव को जीत दर्ज करके अपने राजनीतिक जीवन का फ्यारम किया था तो मुर्मो से सम्मंदित कुछ आपको जानने होगे यहां पर दोस्तों जियां आंसर कर लेंगा इस राइ चरंग पूर्थ से नगर पंचायत के पारसद के चुनाव में हिसा लिया और अपने जीत दर्ज की थी भाजपा ने मुर्मो को पार्टी में अनुसूचित जनजाती मुर्चा का उपाध्यक्ष बना दिया और यह पहली महिला उपाध्यक्ष थी यह भी ध्यान रखिएगा नेक्ष कॉशिं पर चलते हैं कि संभीधान के 40 के अनुसार भारत एक राष्टर पती होगा तो भारत का एक राष्टर पती जिहां किस आर्टीकल चुना पताया गया लेकिन आर्टिकल 53 जो था, यह सब जानना जरूरी आपको, fact जानना जरूरी है, आर्टिकल 53 जो है, है यह संग की करेपालि का शक्ति जो है राष्टहपती में नहीतच जो होगी ऐसा बताया गया है और प्रधान मंत्री इसका परियोग कर सकेंगे थिक है और इसба मंत्री परिश्रों के सलाकिया नुसार पर जटातर निर्वाचत मंदद रिधान सब सबाओं के ब fertilization में it कर सकते हैं और यहां पर इसका संसुधन किया था 1992 में दिल्ली को लेकर इसके अंद्रगत सामिल किया गया कि इसको राष्ट्रपती को क्या है केंद्रित करता है वह राष्ट्रपती करता है यह आपको पता होना जी तो आर्टिकल चववन में निर्वाचक मंडल जो है इसमें संसद और विदान संसुधन था यह सतर्वा संविदान तो यह तो आपको ध्यान में रखना होगा यहां से अगले सवाल पर चलते हैं भारत का प्रथम नागरिक और यह सब्सक्राइब को होता है ने भारत के राष्ट्रपती का क्रेकल कितने वर्स याद रुड़िकार इंपॉर्डेंट है अगले सवाल पर चलते हैं भारत के राष्ट्रपती कि किन की द्वारद चुन हो ने जाते और आपर तयाक भी पतत्र दिना होगा तो किसको देता है अपना उपर राष्टपती को राश्टपती से काम नहीं हो रहा है तो यह अपना थ्याग पत्र दे सकते हैं उपराश्टपती जो है इसकी सूचना लोग सभा के अध्यक्ष को देता है इसको देता है लोग सभा के अध्यक्ष को देता है यह ध्यान रखे गए और आटिकल 57 क्या कहा देता है तो प्रस्टों के द्वारा हमारे राष्ट्रपती चुने जाते हैं अभी आप लोगों ने हाली में जो द्रोप मुर्फु का चुना हुआ हुआ है उसके न्यूज को देखा हुआ आप में कि हर राज्य के लोग सभा राज्य सभा और विदान सभा का जो सदस्य है जो कि जंटा के द्वारा चुंकर गया है वही इनको बोट देकर विजय बनाता है तो इनके जो द्वंदी थे यह ना मतलब के एक तो सबसे जदा थे जस्वंत सिन्हा इनको जो है कितने बोटों से हर राया है वह मैं आगे बताऊंगा आप लोग ध्यान रखेगा सवाल में च उब द्रौड यहां से कोष्न बनेगा आपको बता देना चाहते हैं कि वो अपने बुद्धी को इस्तमाल करते हुए यहां पर राश्च्पति शासन लगा सकता है पहली बार राश्च्पति शासन कब लागू किया गया था यह लागू किया गया था दोस्कों तो अपने आप में एक इंपॉर्डेंट सवाल है यह निलम संजीव रेड़ी क्योंकि 1913 से 1996 जिवीत रहे यह और यह है निलम संजीव रेड़ी इनको तस्वीरों में आप देख सकते हैं यह यह इस दर करेक्ट आंसर ठीक है और यह इंपॉर्डेंट है कोशन और यह आना चा भी बिल पारित होता है तो उसके लिए राष्ट्रपती का यहां पर स्विक्रिती जरूरी है यह इस बात का ध्यान रखिए आपको भारत के राष्ट्रपती पत के लिए उमिद्वार की नियुन्तम आयों कितनी होनी चाहिए तो यह है आपको दिया सी यानि के 35 साल कम से कम आपका यह इस क्रेटेरिया होना चीए आप अगर भारत के राष्ट्रपती बनते हैं तो राज्जिपल की नीयुक्ति भी करते हैं नियंद्रक महालेगा की भी न्यूक्ति करते हैं तो बहुत सारे से पते जिनकी न्यूक्ति कौन करता है तुम्हारे राश्ट्पति करता है लेकिन इनकी आयू जो है रखे गई है सवाल नमबर नेख्ट भारत की तीनों सेमाओं की सरवोची सेनापती अब कौन है तो द्रौपती मुर्मू होंगी यहां जो कि भारत की पंद्रहवी राश्ट्पती ए इस दा करेक्ट आंसर भारत की राश्ट्पती और उपराश्ट्पती की अनुपस्तिती में कारे भार कौ संभैधानिक अद्यक्ष कौन होता है कि दीकि कारिपाली का समभंदी सकती अलग है सब्धानिक सकति अलग है राश्पती की सकतिं था चार्चाण करे तो आर्टिकल seventy ninety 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 ndamor article drie three one और पिरकिये पाइप आपके बादा देकि यह राष्टपती में नहीं थे तो सी इज डपर करें दोस्ते आ पर तो इसके अंत्रयात राष्टपती संसत का वेवस्थापिका का अभिन अंग बोला प्राश्ट्रपती राच्जी सभा में 12 सदस्यों को मनौनीत करता, राटिकल 331 की बात करें तो दो सदस्य जो है एंगलो इंडियन सभा में मनौनीत कर सकता है लेकिन अब यह नहीं हो सकते हैं, नहीं मनौनीत करते हैं कर सकता है और छीयसी के तहतं तो । प्रारम कर सकता है नौ घठीड कर सकते हैं, लोगसरफ़ाका पहला सत्र और उसका अधिवेश सब्सक्राइब कर सकते हैं कि यह राज़पती के सकती है अगले सवाल पर चलते हैं च्रीइमती प्रतिभाः पाटेल गरतंत्र में बारते गरतंतर में कौन सी राज़पती बनी थे तो प्रतिभाव पाटिल जो थी यह बनी थी दोस्तों बारहवी है ना यहां से आप लोग नोट कर सकते हैं यह चुकिए आपको सबका नाम भी जहान रखना चाहिए पहले नंबर पर अगर हम बात करें तो राजंदर परसाथ है ठीक है और दूसरा कारेकाल बिलता था 1962 था र जाकिर हुसेन बने चौत्य बात करें दोस्तों यहां पे इस अभी गीřे पनेते ठीक है ना उसके बात करेंいき दोस्तों पांचवें नंबर की तो आ नाम कहां Barbara आउठा में फिखी पूदीन अलीयाम उज्हां विघ्विक परके दीन तीन छते आपको बताते की आरके बिंगर रमान औहीं की मतना पर रोत दोस्ते यहां पर टॉस्तु यहां पे तो आर्के नरायन एकर रहे पद की बात कर लें तो एपी जे अब्दुलकलाम और बारहवे पद की बात कर लें तो स्रीमतिव प्रतिभा पाटिल यहां नोट कर सकते हैं 2007 से लेकर 2012 तक यह रही है ठीक है और तेरहवे की बात कर लें तो प्रणव मुखर्जी बने थे और यहां पर दोस्तों जो हमारे जो कि एक आदिवासी महिला प्रधव राष्टपती बनी है ठीक है तो यह नाम याद रखिएगा इन सबका सवाल अंबर चलते हैं 23 यहां पर नेक्ष्ट कोशन यहां पर भारत के राष्टपती की तुलना किस देश के समराठ के साथ की जाती है तो बिलकुल ब्रेटन इस और समराठ है यहां कि ब्रेटन की वह हैं क्वीण इलिजबेट दूटी है एक योजना आयोग और मंत्री परशत का देश कौन होता है तो बिलकुल हमारे प्रधान मंती होते हैं योजना आयोग और पर्शत का देश सवाल नंबर चलते हैं नेक्स्ट नेमलेगित में से किस राष्टपती ने लगातार दो बार राष्टपती पद समाला है तो डॉक्तर अजिंदर प्रसाद इस दा राइट आंसर अगला सवाल राष्टपती चुनाव का विवाद कौन निप्टाता है तो यह अगर कुछ विवाद हो जाता है इसमें इनकी चुनाव को लेकर तो यह है दोस्तों उचितम नियाने सी इस दा करेक्ट आंसर तुकि डिल्ली में इस्तित है नोट कर सकते है राष्टपती संविधान के किस अनुछेत के अंत्रगत अध्यादेश जारी कर सकता है तो मैंने आपको अभी उनकी सक्तिया बताएं तो आंसर आपनों कीजिए यहां पर उपराष्टपती की बात हो रही है ध्यान रखेगा वाइस प्रेसिडेंट की बात हो रही है दोस्तों यहां पर यह अपना त्याग पत्र देता है राष्टपती को ठीक है किसको देता है राष्टपती को देता है यह भी ध्यान रखेगा महाव्योग से भी हटाया जाता है एपना त्याग पतर देना चाहिए तू राष्ट पतर देना चाहिए ओप राष्ट पतर बहुते हन्य देश्थ देशंग में का कमिश्टरों के प्रत्य पत्र किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है विदेशी देशों के सभी रादु जो की अमबैसेडर होते हैं हमारे देश के दो अलग अलग कंट्रीज में होते हैं उन कमिशनरों का प्रत्य पत्र ना यह देखते हैं दूस्तों हमारे देश के राष्ट पति डी इस दर करेक्ट आंसर नोट कर सकते हैं और इन्पोर्टेंट है यह भी कोश्चन आ सकता आपके परिक्षा में तो अच्छा एक सवाल और पूछ जाएगा कि राष्ट पति के पत्त जो है वो किस आर्टिकल के तहत नहीं थे तो आर्टिकल बावन के तहत नहीं थे ना राष्ट पति का प्रवधान किया गया है मैंने आपको स्टार्टिंग बता है ठीक है यह ध्यान रखेंगे सवाल राष्ट पती जो है संभीधान के किस अनुच्छेद के अंतरगात राष्ट पती जो है संगी मंत्री परिश्वत की सलाह मानने के लिए बात यह तो बिल्कुल आंसर कर लेजिए दूस्तों आर्टिक संभ पर रह सकता है कि इसी भी स्टेट उन्हार में बार्तिय का काया सोइ राष्टपति टा जो सधा भारती धरम दिर्पेश को सर्वधरम एंएता ऑब ढहा कि एग्जैक्ली राधा कृष्णन जियां अंसर कर लिएगा डी दर करेक्ट आंसर नेक्ट निमलिकित में से कौन सा राष्ठपती निर्वाचन का भाग है परन्तु उसके महाव्योग अधिकरण का भाग नहीं है इसका निर्वाचन होता है तो यह लोग सभी पाटिसिपेट करेंगे लेकिन महाव्योग में इसको हटाने के लिए यह पाटिसिपेट नहीं कर सकते हैं तो यह ध्यान रखेगा आंसर सी हो जाएगा इस दर राष्ठपती पत की उमिद्वार के लिए अधिक्तम आयू कितनी हो लेकिन यह ध्यान रखेंगे कि आप 35 वर्स के हैं तभी आप इसका चुनाव लड़ सकते हैं एक व्यक्ति राष्ठपती पत के लिए अधिक्तम कितनी बार निर्वाचित हो सकता है राष्ठपती का निर्वाचन किस प्रकार से होता है तो इसमें जो हमारे शनसत के लोक सभा राज्य सभा और विधान सभाओं के सदस सामिल होते हैं तो यह और प्रत्ष होता तो यह हमारे जनता भी स्वामिल होता है स्वाल नंबर नेक्ट पर चलते हैं राश्टपति के चुनाओं हो के लिए प्रस्तावक और अनुमुदक, कम से कम कितनी संख्या होनी चाहिए ये बता चुक movies 50 50 होना जाए ये अनुमुदक को और कम से कम प्रस्तावकों कि संख्या फिफ्टी-फिफ्टी होनी अनिवार्या है नोट कर सकते हैं राश्टपती चुनाव संबंधी मामले किसे पास भीज आते हैं तो आंसर कर लेंगे मित्रों यहां पे जिहां अंसर कर लेंगे इट से ए उस्तम नियाले के पास भीजे जाते हैं अगले सवाल पर चलते हैं राश्ट्पती पत के विद्वारों को चुनाव प्रचार हे तू कितना समय मिलता है तो 14 दिन कह लेजिए या दो हफ्ता कह लेजिए आंसर टी कर लिजे दोनों ही ठीक है नेक्स पर चलते हैं किस अनुछेत के तहट राश्ट्पती अपने पद ग्रहन करने किति थी पांच वर्स की अवदीद तक अपने पद पर बना रहता है प्रतिन दिर्त प्रणालिका एकल समय करने मतपदती होता है यह आपी प्छपं कहता है राश्ट्पति को भारत के संसत के दोनु सभान लोगसभा और राजी सभा ना डोनु सभान जो है राजे की विधाई को यानि की विधाया सभाओं के सथ से निर्वाजित करते हैं पात साल के तो यह एक ध्यान रखेगा लेकिन आर्टिकल 56 में इसका अंतर एक कर लिएगा इस दरेक्ट अंसर शवाल नमर चलते है नेक्स्ट राष्टपती को हटाया जा सकता है विल्कुल आर्टिकल जो है 61 का यूज कीजिए आर्टिकल 61 का महाव्योग के द्वारा लेकिन 14 दिन पहले इनको ख़बर देना होगा क्या आपके ओपर महाव्योग लगाया जा रहा है दोस्तों नेक्स कॉशन है राष्टपती पर महाव्योग की प्रक्रिया किस देश के समिधान से लिए है एक एक्सपेक्टेड कोशें है आशर कले जेगा सञुद्व राज अमेरिका यूज से इस दे करेक्ट आशर जिया महाव्योग वह प्रक्रिया है जिसके इस्तमाल करक प्रक्रिया होती है यह प्रेसीडिन्ट हटते ही है यह लोगे तो च्बाउट सुप्रीम कूट और हइं पॉर हय कोड़ के जजों को भी थाने के विधी है यह यह अमें यह याने की अमेरिका से मिली आंसर कर लेंगे D is the correct answer और यह आपको देखिए जो है महावयोग जो है आर्टिकल 61 के तहत है भारत में और इसका जिक्र समिधान के हमारे आर्टिकल 61 में तो हैं ही और आर्टिकल 124 में भी आपको उसका पढ़ना पढ़ेगा इसमें की सुप्रीम कोड और समाच में ठीक है याद रखेंगे और 217 में भी यहां पर मिलते हैं कुछ प्रबादान और 218 में ठीक है सवाल लंबर नेक्ट राष्ट्रपती संविधान की किस अनुछित के तहत भारत के मुख्य नयदीज के समख्ष सपत करन करता है अब बिल्कुल आर्टिकल 60 के समक्ष ठीक है याद रखेंगे दोस्तों सपत करता है आर्टिकल 60 के तहत और महावयोग 61 में मुख्य नयदीज के समक्ष के सपत करन करता है करता है मुख्य नयदीज यानि के दिया सी जि आई सवाल लंबर चलते हैं दोस्तों यहां पर नेक्स्ट मुख्य नयदीज के अरुपस्ति में राश्पति किसके समक्ष ठीक लेता है जब राष्टपती की मृत्यों या त्याग पत्र या पद से युक्त हो जाएं अन्यकारणों से अपने कर्टव्य को नहीं निभा सकता है तो उपर राष्ट पती कितने समय देख राष्टपती बना रहा सकता है यहां पर आंसर पर जी एच यह महीने के लिए बने रह सकते हैं ठीक है सवाल नमबर नेक्स्ट भारति समिधान का कौन सा अनुशेद राष्टपती के पद के लिए पुना निर्वाचित करने की योगता निधारित करता है कि आसरा भी पुना निरवाचि psychiatrist क्यों अब तत्रह रखेंगे minute 2005 निरवाचित करने का योगता निरधारित कि यहीं Boston निर्वाचित करने का भारत के लिए लोग सभा और विधाई को के द्वारा चुना जाता है उनके द्वारा चुना जाता है अंसर कर लीगा आर्टिकल 57 इसमें इलिजीडिटी बताएगे के योगिता निरात की लिए लेक्स्ट राष्ट पत्र के त्याग पत्र की सूचना उप राष्ट्पति किसक बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों जीहां आंसर बी कर लेंगे लोगसभा के अध्याश को देता है बीज तक रहें पर आटिकल 56 के तहर अगर हम बात कर लें दोस्तों राश्च्पती उपराश्च्पती को संबोधित अपने अस्ताक्षर सहित लिख द्वारा अपना पद जो है त्याग कर सकता है आटिकल 56 के तहर यह बताएगे उपराश्च्पती को ही देगा यह और इसकी सुचना स्पीकर को जाती है यानि की योगसभा आट्याश को जाती है नेक्स्ट भतम हो गया यहां पर कोशन यह तोटल यहां पर लबब 50 कोशन थे जो कि हमने आप जाएंसा थीओ